भारत में cricket को सबसे पॉपुलर खेल माना जाता है। cricket में अच्छी बल्लेबाजी देखकर दर्शकों को काफ़ी अच्छा लगता है। एक साधारण cricket bat तो आपने कई बार देखे होंगे, मगर आज हम आपको कुछ ऐसे अनोखे cricket bat के बारे में बताएंगे जो देखने में अजीब और अनोखे बैट थे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और स्वागत करता हूं आपका jigyasa official में। अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा।
तो चलिए शुरू करते हैं।
Number one, mongoose bat. इस अजीब से दिखने वाले बैट का इस्तेमाल ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज मैथ्यू हेडन ने साल दो हज़ार दस की I P L में दिल्ली डेयर डेविल्स के खिलाफ किया था। इस बैट की सबसे बड़ी खासियत थी कि इस बैट की डिज़ाइन पावरफुल शॉट्स लगाने के लिए किया जाता है। इसके चलते उस मैच में मैथ्यू हेडन ने तिरालीस बॉल में तिरानवे रन बनाए थे। बाद में हेडन ने इसका इस्तेमाल नहीं किया क्योंकि इस बैट से डिफेंड करना बेहद मुश्किल था। Number two, golden bat. साल दो हज़ार पंद्रह में हुए बिग बैश लीग में क्रिस गेल के इस्तेमाल किए गए इस गोल्डन स्पॉटन बैट को इंडिया से ऑस्ट्रेलिया लाया गया था। इस बैट को देखकर लोगों का यह कहना था कि इसका गोल्डन रंग किसी मेटल की वजह से है, मगर बाद में स्पॉटन के मालिक कुणाल शर्मा ने बताया कि इस बैट का बेस कलर ही गोल्डन है और इसे cricket के नियमों के अनुसार ही बैट को बनाया गया है और इसमें किसी भी मेटल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। Number three, carbon graphite bat. साल दो हज़ार पाँच में ऑस्ट्रेलिया के कप्तान रिकी पॉन्टिंग ने इस बैट का इस्तेमाल किया था। खास बात यह है कि इस बैट के पीछे की तरफ एक कार्बन ग्रेफाइट की पट्टी लगी हुई थी और इसी की वजह से यह बैट काफ़ी ताकतवर था। cricket बोर्ड के परीक्षण के बाद इस बैट के इस्तेमाल करने पर पाबंदी लगा दी गई थी, मगर इसके पहले ही पॉन्टिंग ने इसी बैट से खेलते हुए साल दो हज़ार चार और पाँच में पाकिस्तान के खिलाफ हुए टेस्ट मैच में डबल सेंचुरी लगाई थी। Number four, black bat. West Indies team के ऑलराउंडर आंद्रे रसेल ने इस बैट का इस्तेमाल बिग बैश लीग में किया था। पहले तो ऑस्ट्रेलिया cricket बोर्ड ने इस बैट को इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दी थी, मगर बाद में इस पर पाबंदी लगा दी गई, जिसका कारण इस बैट पर लगा काला रंग था जो बॉल पर अपना दाग छोड़ दिया करता था, जिसकी वजह से बॉल का रंग बदल जाया करता था। Number five, aluminium bat. पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में ऑस्ट्रेलिया के डेनिस लिली ने इंग्लैंड के खिलाफ चल रहे एसेट सीरीज के दौरान इस एल्यूमिनियम बैट का इस्तेमाल किया था। इस बैट को देखकर सब आश्चर्यचकित हुए थे। कुछ चार गेंदें खेलने के बाद इंग्लैंड के कप्तान माइक बेनली ने अंपायर से बॉल को क्षति पहुंचाने की शिकायत की, जिसके बाद अंपायर ने डेनिस लिली को इस बैट से खेलने के लिए मना कर दिया। बहुत समझाने के बाद डेनिस लिली ने यह बैट गुस्से में मैदान में फेंक दी थी और दूसरी बैट से खेलना शुरू किया। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।